अब अगला सिद्धांत है छियासठ, अपूजा। अपूजा उससे विरुद्ध उल्टी बात है, उस अपूजा की परिभाषा करते हैं। जो ज्ञान आदि रहित जड़ पदार्थ और जो सत्कार के योग्य नहीं है, उसका जो सत्कार करना है वह अपूजा कहलाती है। तो पूजा का अर्थ तो सम्मान हो ही गया, सत्कार सम्मान समझ में आ ही गया। अब इससे उल्टी बात है, उल्टी उल्टा व्यवहार है, वो है अपूजा। तो इसकी परिभाषा पर ध्यान दीजिए। जो ज्ञान आदि रहित जड़ पदार्थ का सत्कार करना, ऐसे वाक्य जोड़ेंगे तो अर्थ ठीक समझ में आएगा। इसमें दो बातें बताई हैं। एक तो बताया ज्ञान आदि रहित जड़ पदार्थ, जो मूर्ति है, फोटो है, ये ज्ञान आदि गुणों से रहित है। वृक्ष है, कोई मज़ार है, है कब्र आदि, ये सब ज्ञान आदि रहित हैं। वैसे तो वृक्ष में आत्मा होती है, अब वैसा अर्थ मत लगा लेना कि वृक्ष में आत्मा नहीं होती। वो जड़ में इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि वो हमारी बात समझता तो है नहीं, वो हमारी बात नहीं समझता। लोग जाते हैं वृक्षों के चारों ओर धागा बांधते हैं, अपनी अपनी मन्नत मानते हैं, वो समझते हैं इस वृक्ष को धागा बांधने से हमारी कामना पूरी हो जाएगी। ऐसे थोड़ी होती है। ऐसे होती तो सब लोग स्कूल क्यों जाते, वृक्षों के धागे बांध बांध के पास हो जाते, सारे मुकदमे धागे बांध बांध करके जीत जाते, वो कोर्ट में क्यों जाते, वकील को क्यों करते? तो ये खामखा की भ्रांतियाँ हैं। तो ये सारे पदार्थ जड़ हैं जो हमारी बात समझते नहीं। कुछ में तो बिल्कुल आत्मा है ही नहीं, जैसे मूर्ति है, फोटो है, है मज़ार है, इसमें तो कोई आत्मा है ही नहीं। और वृक्ष आदि में आत्मा भले ही हो, लेकिन वो हमारी बात समझता नहीं, वो कोई हमारी कामना पूरी करता नहीं, उसमें कोई सामर्थ्य नहीं है। तो इस प्रकार से जो ज्ञान आदि गुणों से रहित पदार्थ हैं, फोटो, मूर्ति इत्यादि, इनका सत्कार करना ये अपूजा है। आज देश में और दुनिया भर में ये अपूजा हो रही है। जड़ वस्तुओं की पूजा कर रहे हैं, उनको ही वो अगरबत्ती जलाते हैं, दीपक जलाते हैं, ढोल ढमक्के बजाते हैं, बैंड बाजे बजाते हैं और नाच गाना करते हैं और मिठाई खिलाते हैं और जो भी करते हैं, ये सारा, ये सब अपूजा है, ये पूजा ठीक नहीं है। और दूसरा वाक्य है, जो सत्कार के योग्य नहीं है उसका सत्कार करना वो अपूजा है। अर्थात अयोग्य व्यक्ति को ऊंचे स्थान पर बिठा देना, वो सम्मान के योग्य नहीं है और उसको बिठा दिया ऊंचे सम्मान वाले स्थान पर। योग्यता उसकी क्लर्क की भी नहीं है, और बना दिया उसको असिस्टेंट मैनेजर। जैसे आजकल आरक्षण नीति चल रही है, अयोग्य व्यक्ति हैं और उनको ऊंचे पद पर बिठा देते हैं। मेडिकल कॉलेज में एडमिशन के लिए सीटें खाली पड़ी हैं, तो खाली सीटों को भरने के लिए वो कम योग्यता वालों को भी एडमिशन दे देते हैं। एक बार मैंने सुना, कई वर्ष पहले की बात है, भोपाल यूनिवर्सिटी में ये जो आरक्षित सीटें होती है ना मेडिकल एडमिशन की, मेडिकल कॉलेज में, तो आरक्षित सीटें खाली पड़ी थी, कुछ आए नहीं प्रवेश। तो जो जो विद्यार्थी आए प्रवेश लेने के लिए, उनकी योग्यता पहले नंबरों से देखी, भाई साठ नंबर वालों को एडमिशन देंगे, फिर भी सीटें खाली पड़ी रही, पूर्ति नहीं हुई। फिर और पैंतीस वाले आए, उनको भी एडमिशन दे दिया, और फिर भी सीटें खाली थी, फिर और कम वालों को भी दे दिए। जो फेल हुए थे बारहवीं में, उनको मेडिकल कॉलेज में एडमिशन दे दिया, जिनके सात नंबर थे, सौ में से सात, उनको भी एडमिशन दिया। तो जब मुझे ये सूचना सुनाई किसी ने, तो मेरे मुंह से एक वाक्य निकला, जैसे ही सुनी तो मुंह से अचानक निकल गया। मैंने कहा अच्छा, सौ में से सात नंबर लेते हैं, उनको डॉक्टर बना रहे हैं, मेडिकल में एडमिशन दे रहे हैं। तो मेरे मुंह से निकला कि जब ये डॉक्टर बनेंगे तो सौ में से सात को बचाएंगे, तिरानवे लोगों को मारेंगे, क्योंकि इनकी योग्यता इतनी है। सौ में से सात नंबर लेना जानते हैं तो सात को ही बचाएंगे, तिरानवे को तो मार डालेंगे, इनकी योग्यता ही नहीं है। तो ये है दूसरी बात, अयोग्य व्यक्तियों को वो स्थान सम्मान देना जिसके वो पात्र नहीं है, ये अपूजा कहलाती है। तो वेद का सिद्धांत क्या हुआ, जो योग्य है उसको ऊंचा स्थान दो, जो अयोग्य है उसको छोटा दो। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, जिसकी जैसी योग्यता हो उसको वैसा स्थान दो, वैसा सम्मान दो, वैसा धन दो, वैसी सुविधाएं दो। ये है पूजा। अब ये उल्टा हो रहा है, इसलिए ये अपूजा कहलाती है। तो दोनों तरफ ध्यान रखना है, जड़ वस्तुओं की भी कोई आरती पूजा नहीं करनी, उससे कोई लाभ नहीं है, वो समझती नहीं हमारी पूजा को। और जो अयोग्य व्यक्ति हैं उनको ऊंचा पद, अधिकार, सत्ता, संपत्ति नहीं देनी। अगर देते हैं तो ये अपूजा कहलाती है और फिर इसके नुकसान भोगने पड़ेंगे। ये घटना मैंने एक व्यक्ति को बताई, वो वकील साहब थे और परीक्षा दे रहे थे, एलएलबी एलएलएम की परीक्षा दे रहे थे। तो हम बैठते थे, बातें करते थे, तो हमारी बातचीत चली। एक दिन उन्होंने पूछा, भाई ये आरक्षण नीति के बारे में आपका क्या विचार, आरक्षण नीति। तो मैंने उसका खंडन किया, मैंने कहा ये तो गलत है, ये अन्याय है। और उन सज्जन को मैंने यही घटना सुना दी भोपाल वाली, भोपाल यूनिवर्सिटी की, कि सात परसेंट वालों को एडमिशन दिया गया मेडिकल कॉलेज में। तो उनको बहुत अच्छी लगी, समझ में आई। तो ऐसे चलती रही चलती रही बातें। फिर वो एक दिन परीक्षा देने गए, तो परीक्षा में गुजरात हाई कोर्ट के जो जज होते हैं, बड़े बड़े न्यायाधीश होते हैं, उन्होंने उनकी परीक्षा ली, मौखिक वाइवा परीक्षा, मौखिक परीक्षा बोलते हैं। तो मौखिक परीक्षा ली उन्होंने, और परीक्षा में उन्होंने वही सवाल पूछ लिया उस सज्जन से जिसको मैंने ये भोपाल वाली घटना बताई थी।
तो हाई कोर्ट के जज साहब ने पूछा, भाई अगर आरक्षण नीति के बारे में आपका क्या विचार है? तो उन्होंने वही की वही सुना दी जो मैंने सुनाई थी, पूरी घटना सुना दी। और वो हाई कोर्ट के जज इतने खुश हुए, इतने खुश हुए, पूरे गुजरात में उनको फर्स्ट प्राइज़ दिया इस बात से कि आपने बहुत सटीक बात कही और सही न्याय की बात कही, आप वास्तव में न्याय क्षेत्र में काम करने के अधिकारी हैं, योग्य हैं। उनको फर्स्ट प्राइज़ दिया इसी घटना पर। <clears throat> तो इस प्रकार से हमें देखना चाहिए कि पूजा क्या करें, अपूजा क्या करें। अयोग्य व्यक्तियों को ऐसे सम्मान मिलेगा तो गड़बड़ है, उसका रिजल्ट ये आएगा। फिर मैंने ऐसे चलते चलते उनसे ये एक बात और बोल दी, मैंने कहा ये जो आरक्षण नीति बनाने वाले मंत्री मिनिस्टर हैं, जो ये नीतियाँ पास करते हैं कि इतने इतने छोटी जाति वालों को इतना आरक्षण दो, तो ये कानून बनाने वाले, आरक्षण नीति का कानून बनाने वाले जब खुद बीमार पड़ते हैं, खुद अपना इलाज तो कराते हैं वहाँ लंदन में जाके, अमेरिका में जाके, जर्मनी में जाके, बड़े बड़े डॉक्टरों से और आधुनिक हथियारों से, शस्त्रों से, हैं, खुद तो अपना इलाज वहाँ कराते हैं बड़े बड़े डॉक्टरों से, और मरने के लिए भारत की जनता, मरो तुम। तो मैंने कहा जो लोग ये नीति बनाते हैं आरक्षण वाली, जब ये खुद बीमार पड़े तो उन्हीं उन्हीं लोगों से इलाज कराएं जिनको इन्होंने सीटें दी थी आरक्षण में, तो देखो फटाफट समझ में आ जाए कि आरक्षण नीति ठीक है या गलत। तो ये सारी बातें उन्होंने जज साहब को सुनाई, वो खुश हो गए, इतने खुश हो गए, उनको फर्स्ट प्राइज़ दिया। तो ये परिणाम है उसका, दुष्परिणाम कि अयोग्यों की पूजा करेंगे तो ये नुकसान होगा, जनता मरेगी और क्या होगा। आप अयोग्य व्यक्ति को रेलवे इंजन ड्राइवर बना दो, वो एक्सीडेंट ठोकेगा रोज़, उस बेचारे को आता तो है नहीं। पायलट बना दो, हैं, इंजन ड्राइवर बना दो, ट्रक ड्राइवर बना दो, रोज़ एक्सीडेंट ठोकेगा, पब्लिक मरेगी। तो इसलिए ये अपूजा ठीक नहीं है, योग्य व्यक्ति का सम्मान होना चाहिए, वही वास्तविक पूजा है। और चेतनों की पूजा करो, जड़ों से कोई फ़ायदा नहीं है। माता पिता का सम्मान करो, बहुत आशीर्वाद मिलेगा, खाने पीने को मिलेगा, हैं, पैसा भी मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। चलिए अगला सिद्धांत है सड़सठ, जड़। जड़ वस्तु की परिभाषा बताएंगे। जो वस्तु ज्ञान आदि गुणों से रहित है उसको जड़ कहते हैं। तो जो वस्तु ज्ञान आदि गुणों से रहित है, हमारे चारों ओर जो दिख रही हैं सारी जड़ वस्तुएं, कुर्सी है, पंखा है, दीवार है, खिड़की है, रेडियो है, टेलीविज़न है, कंप्यूटर है, हैं, और स्कूटर है, जूते चप्पल कपड़े सब कुछ, ये सब ज्ञान आदि गुणों से रहित हैं।
आदि का मतलब इच्छा नहीं है, इनमें द्वेष नहीं है, ये कोई अनुभूतियाँ नहीं करते, कोई सुखी नहीं होते, दुखी नहीं होते, कुछ सोचते नहीं, विचारते नहीं, कुछ नहीं करते। तो ये सारे गुणों से जो रहित पदार्थ हैं, जिनमें ये लक्षण नहीं होते, वो जड़ पदार्थ कहलाते हैं। तो हम जैसे पढ़ रहे थे, पहले भी बताया था, तीन पदार्थ अनादि। तो तीन पदार्थ जो अनादि हैं, ईश्वर, आत्मा और प्रकृति। इन तीन में से जो एक पदार्थ है प्रकृति, वो जड़ है। प्रकृति में तीन पार्टिकल्स हैं, सत्व, रज और तम। छोटे छोटे परमाणु, इसको सबसे छोटे परमाणु, जगत का सबसे छोटा टुकड़ा, उसको परमाणु कहते हैं, वो पार्टिकल कहलाता है। तो ये तीन तरह के परमाणु हैं, इन तीनों के समूह का नाम प्रकृति है। तो ये जड़ है, इनमें कोई इच्छा नहीं, कोई ज्ञान नहीं, कोई सुखी नहीं होते, दुखी नहीं होते, कोई स्वयं क्रिया नहीं करते, बस पड़े हैं सो पड़े हैं, जैसे पत्थर है सड़क पे पड़ा है ऐसे। तो ये सारे जड़ पदार्थ कहलाते हैं, इन इच्छा आदि गुणों से, ज्ञान आदि गुणों से रहित हैं। <clears throat> अब इसके बाद है चेतन, अड़सठवां सिद्धांत, चेतन। जो पदार्थ ज्ञान आदि गुणों से युक्त है उसको चेतन कहते हैं। अब तीन पदार्थ अनादि बताए थे, तीन में से एक प्रकृति वो तो जड़ है, बाकी दो बचे वो चेतन है, ईश्वर और आत्मा, ये दोनों चेतन है। तो चेतन का लक्षण इससे विपरीत है, जो ज्ञान आदि गुणों से युक्त हो उसका नाम चेतन है। आत्मा भी चेतन है, ईश्वर भी चेतन है, दोनों चेतन है। दोनों में इच्छाएं हैं, ईश्वर में भी इच्छा है, आत्मा में भी इच्छा है। एक दिन एक व्यक्ति ने पूछा, जी ईश्वर में भी इच्छा है क्या? मैंने कहा हाँ, क्यों, आपको क्या <laughs> समस्या है, ईश्वर में इच्छा क्यों नहीं हो सकती? बोला ईश्वर तो राजा है, सब दुनिया का मालिक है, उसको क्या इच्छा है? <laughs> उसको क्या इच्छा है, उसको क्या चाहिए? मैंने कहा इच्छाएं दो तरह की होती हैं। <clears throat> एक होती है अपने स्वार्थ की इच्छा, एक होती है परोपकार की इच्छा। दो तरह की इच्छाएं होती हैं। हलवाई जो होता है वो अपने लिए भी मिठाई बनाता है और दूसरों के लिए भी, हाँ या ना, तो दोनों के लिए काम करता है ना। उसकी इच्छा है खुद के अपने लिए भी खाने के लिए मिठाई बनाता है और दूसरों को भी खिलाता है। <clears throat> दर्जी है वो अपने कपड़े भी सिलता है, दूसरों के भी सिल देता है, उसमें दोनों तरह की इच्छा है। ऐसे ही धोबी है, वो अपने कपड़े भी धो लेता है, दूसरों के भी धो लेता है। तो ये विद्वान है, वो अपने लिए भी विद्या पढ़ता है, दूसरे को भी पढ़ा देता है। तो जीवात्मा जो है उसमें दोनों तरह की इच्छाएं हैं, वो अपने लाभ के लिए भी काम करता है और दूसरों के लिए भी। परंतु ईश्वर में अपने स्वार्थ की इच्छा नहीं है।
तो जो लोग कहते हैं ईश्वर में क्या इच्छा है, उनको लगता है कि बस इच्छा एक ही तरह की होती है, अपने स्वार्थ की ही इच्छा होती है और कोई होती ही नहीं। तो ईश्वर में अपने स्वार्थ की इच्छा तो नहीं है, ये ठीक बात है। जीवात्मा में है, ईश्वर में क्यों नहीं है? इसलिए नहीं है कि ईश्वर में कोई कमी नहीं है, और आत्मा में तो बहुत सारी कमियां हैं। उसको रोटी चाहिए, कपड़ा चाहिए, मकान चाहिए, कार चाहिए, बंगला चाहिए, सम्मान चाहिए, धन चाहिए, पुत्र चाहिए, परिवार चाहिए, मोक्ष चाहिए, क्या क्या बहुत गाड़ी चीज़ें चाहिए, बहुत सारी सामान चाहिए उसको। तो उसमें बहुत सारी कमियां हैं, इसलिए वो अपनी कमी को पूरा करने की इच्छाएं रखता है। और फिर वो देखता है कि मेरी पूरी पूर्ति तभी तो होगी जब मैं कोई दूसरे की सेवा करूंगा। तो हलवाई सोचता है मुझे अपना घर चलाना है, बच्चे पालने हैं, तो पैसा चाहिए। तो पैसा कैसे मिलेगा? जब मैं मिठाई बना के दूसरों को खिलाऊंगा तो मुझे पैसा मिलेगा। इसलिए दूसरों की जो इच्छा, दूसरों की सेवा करने की इच्छा, परोपकार की इच्छा जो हलवाई में होती है वो मूल रूप से अपने स्वार्थ के लिए होती है। पर उसकी मजबूरी है, जब तक वो दूसरे की सेवा नहीं करे उसको कुछ मिलेगा नहीं, इसलिए मजबूरन वो दूसरे की भी कर लेता है। परंतु ईश्वर में अपने स्वार्थ की तो कोई इच्छा है ही नहीं, उसमें तो कोई कमी है ही नहीं, उसमें दूसरी इच्छा है परोपकार की। तो ईश्वर सबका उपकार करता है, मुफ्त में करता है, उसको कुछ नहीं लेना है, लोगों के कर्मों का हिसाब रखता है, पूरा न्याय से फल देता है, सबको देता है, ठीक समय पर देता है, इतनी मेहनत करता है, असंख्य जीवात्माएं हैं, सबका ध्यान रखता है, 24 घंटे हर समय ध्यान रखता है, पूरा हिसाब रखता है, ठीक न्याय से फल देता है, जो कर्म फल दे दिया उसको डिलीट कर देता है, जो कर्म फल नहीं दिया उसको जमा रखता है, उसका हिसाब ठीक ठाक रखता है। इतना सारा काम करता है, क्या मिलता है उसको? कुछ नहीं। ईश्वर को कुछ नहीं मिलता और उसको चाहिए भी नहीं। इसलिए ईश्वर में कोई कमी ना होने से ईश्वर अपने स्वार्थ की कोई इच्छा नहीं रखता, लेकिन परोपकार की इच्छा रखता है, उसका स्वभाव है। तो वो न्यायकारी है, दयालु है, परोपकारी है, ये उसका स्वभाव है। इस प्रकार से वो चेतन है और वो सबका भला करता है, उसमें ज्ञान है, इच्छा आदि सारे गुण हैं। ईश्वर में ज्ञान है, वो सर्वज्ञ है, सबसे अधिक ज्ञान है। तो इस प्रकार से वो चेतन का लक्षण हुआ जिसमें ज्ञान, इच्छा आदि गुण हो। आत्मा में भी ज्ञान है, वो भी चेतन है। <coughs> हम सब पढ़ते ही रहते हैं, पहली कक्षा से पढ़ने गए स्कूल में और पढ़ते पढ़ते यहाँ तक आ गए, बहुत सारे शास्त्र पढ़ लिए। तो हमारे गुरुजी हैं वो हमको सिखाते हैं, बहुत सारे गुरु पढ़ाते हैं, हमको सिखाते हैं, सबसे हम सीखते जाते हैं। वो भी चेतन है, हम भी चेतन हैं। इस प्रकार से जीवात्मा भी चेतन है, उसमें इच्छा है, ज्ञान है, प्रयत्न है, वो सुखी दुखी होता है, कर्मफल भोगता रहता है। ईश्वर भी चेतन है, वो बस स्वार्थी नहीं है, उसमें स्वार्थ की इच्छा नहीं है, वो कोई अपने स्वार्थ के लिए कोई काम नहीं करता, परोपकार के काम करता है। इस प्रकार से दोनों चेतन कहलाते हैं। ये हुई चेतन की परिभाषा।